दर्शुक नमस्कार MNS News लाइग में आप सभी का स्वागत है देश्टी गिर्ती अर्थब्यवस्ता के लिए मोदी सरकार की नीतिय जिम्मेदार भारती गिर्ती जीडीपी को लेकर पूर्व प्रधानमंत्री और अर्थशासी रहमन मौन सिंग ने मोदी सरकार की नीतियों को जिम्मेदार ठहरा है सिंग ने एक बयान में कहा है हमारी अर्थब्यवस्ता वेक्ति द्वारा की गई गल्तियों से नहीं उबर पाई है जिसने नोडबंदी और जीएसडी को जल्दबाजी में लागू किया या विशेश रूप से चिंता जनक है कि वी निर्वाई शेत्र की वृत्ती 6.6 प्रतिशत पर आ गई है केरल के ने राज्यपाल आरिफ खान प्रगति शिल्म मुस्लिम चहरा जानी इनके बारे में केरल के ने राज्यपाल आरिफ मुहमत खान को प्रगति शिल्म मुस्लिम चहरे की तोर पर जाना जाता है 1916 में शाबालो केस में सूप्रिम कूर्ट को सांसत द्वारा कानून बना कर पल्टे जानी की विरोध में उन्होंने केंद्रिय मंत्री के पत से इस्तिफा दे दिया था जिस वंद्य माद्रम को लेकर मुस्लिम समूदाय आपति जदाते हैं उसका भी उन्होंने उर्दों में अनुवत किया था बंगाल में भाशपसांसत अर्जुन सिंग पर हमला तीमसी कारे करताओं ने कार में की तोड़ फोड पश्चिम बंगाल में रविवार को भाशपसांसत अर्जुन सिंग पर हमला और उनकी कार में तोड़ फोड का मामला सामने आया है पूलिस मामली की जाज परतल कर रही है भाजपासांसत अर्जुन सिंग ने हमले का आरोप लगाया है उनके मुताबिक हम लोग शांती पूर्वक तरीके से प्रदर्शन कर रहे थे पूलिस कमिशनर मनुझ वर्मा ने मुझ पर लाटी चर्च किया और अब यो शब्द भी कहे अमिशा बोले कॉंग्रेसी शर्म करे उनके पायान का देश के खिलाफ हो रहा इस्तेमाद केंद्रिय ग्रह मंत्री अमिशा ने आज दादरा और नागर हवेली के दोर पर दोरे पर सिल्वासा में स्वास्ते और कल्यान के इंद्र का उधाटन किया इस दोरान उनोंने एजन्स सभा को संबोधिव करते हुए कॉंग्रेस पर हमला बोला उनोंने कहा कॉंग्रेस ने अनुचे 370 को हटाने का विरोध किया आज भी राहुल गांदी जो बयान देते है उसकी पा अब देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से मेरेस इंदिया डाउनलोड कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद